नमस्कार मित्रों, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं हिन्दू विवाह अधिनियम के तहत हिंदू विवाह के लिए मान्य शर्तें क्या हैं, और साथ ही साथ हम इन तीन सवालों के जवाब भी जानेंगे जो कि हैं हिन्दू विवाह अधिनियम के तहत हिंदू विवाह के लिए शर्तें क्यों बनाई गई, हिन्दू विवाह अधिनियम की किस धारा में विवाह की शर्तें बताई गई हैं, और हिन्दू विवाह अधिनियम के तहत वे शर्तें क्या हैं। तो इन तीनों सवालों के जवाब जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक अवश्य देखें। पहला सवाल, हिन्दू विवाह अधिनियम के तहत विवाह की शर्तें क्यों बनाई गई? हिन्दू विवाह अधिनियम के बनने से पहले हिंदू धर्म में विवाह से संबंधित रीति रिवाजों को छोड़कर विवाह संबंधित कोई अन्य शर्तें नहीं थी और ना ही कोई ऐसा कानून था जिसका जैसा मन हुआ वह विवाह कर लेता था या करा लेता था, जैसे कि बाल विवाह, बहु विवाह या लड़के और लड़की के मध्य विवाह जिसमें लड़की और लड़के की उम्र अधिक। ऐसी ही अन्य विवाह संबंधित समस्याओं को नियंत्रित करने के लिए हिन्दू विवाह अधिनियम पारित किया गया। हिन्दू विवाह अधिनियम के तहत विवाह के लिए शर्तें क्यों बनाई गई, इन निम्नलिखित तथ्यों से आप आसानी से समझ सकेंगे। विवाह के लिए कोई निर्धारित उम्र की सीमा नहीं थी, जिसके चलते समाज में बाल विवाह पर अधिक जोर होने लगा। विवाह की उम्र सीमा तय ना होने पर जो बाल विवाह होते थे उसमें खासकर लड़कियों को कई दिक्कतों का सामना करना पड़ता था, जो कि कम उम्र में मां बनना, कम उम्र में, में मां बनने से स्वयं मां को और उसके होने वाले बच्चे को भी खतरे की अधिक संभावना होती थी। कम उम्र में विवाह हो जाने से लड़का और लड़की दोनों को विवाह से संबंधित बातों का ज्ञान न होना। अधिनियम के बनने से पहले पहली पत्नी के जीवित रहते पुरुष दो या दो से अधिक विवाह कर लेते थे, जिससे पहली पत्नी को यह डर रहता था कि उसके अधिकारों का हनन न हो जाए, कहीं उसको घर से निकाल न दिया जाए और स्वयं के और अपने बच्चों के भरण पोषण के लिए भटकना ना पड़े। अधिनियम के बनने से पहले विवाह से संबंधित होने वाले अपराधों के लिए कोई कानून नहीं बना था जिसके तहत अपराध करने वाले को दंडित किया जा सके। अधिनियम के बनने से पहले लड़का और लड़की की मानसिक स्थिति पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता था, जिसका परिणाम दोनों में से किसी एक को झेलना पड़ता था। अन्य ऐसे ही कई कारणों और समस्याओं को ध्यान में रखते हुए सन 1955 में सरकार द्वारा विवाह से संबंधित एक कानून पारित किया गया, जिसको हम आप सभी हिन्दू विवाह अधिनियम 1955 के नाम से जानते हैं।
हिन्दू विवाह अधिनियम 1955 की किस धारा में विवाह की शर्तों का प्रावधान किया गया है? हिन्दू विवाह अधिनियम 1955 की धारा पाँच में हिन्दू विवाह के लिए शर्तों का प्रावधान किया गया है। दो हिंदुओं के बीच विवाह तभी संपन्न हुआ माना जाएगा जब वे हिन्दू विवाह अधिनियम की धारा पाँच में उल्लिखित निम्न शर्तों को पूरा करते हैं, जैसे कि दोनों पक्षकारों में से किसी का भी पति या पत्नी जीवित ना हो, विवाह के समय दोनों पक्षकारों में से कोई भी पक्ष मानसिक रोगी ना हो, दोनों विवाह से संबंधित विधि मान्य सम्मति देने में सक्षम हो, दोनों पक्षकारों में से किसी भी पक्ष को बार बार पागलपन का दौरा ना पड़ता हो। विवाह के समय वर ने इक्कीस वर्ष की उम्र और वधु ने 18 वर्ष की उम्र पूरी कर ली हो। यहाँ वर का मतलब है लड़के से और वधु का मतलब लड़की से है। दोनों पक्षकार प्रतिसिद्ध नातेदारी की डिग्रियों के भीतर ना आते हो। दोनों पक्षकार एक दूसरे के सापिंड नहीं होने चाहिए। इन पाँचों शर्तों को और विस्तार से जानेंगे। अधिनियम की पहली शर्त, एक विवाह की अनुमति। हिन्दू विवाह अधिनियम की धारा पाँच में वर्णित शर्तों में से एक शर्त केवल एक विवाह की ही अनुमति देता है और दो विवाह पर प्रतिबंध लगाता है। इस अधिनियम के तहत एक विवाह तभी मान्य होगा जब दो पक्षकारों में से किसी का पति या पत्नी जीवित न हो, यानी विवाह के समय दोनों पक्षकार पहले से ही विवाहित न हो। यदि दोनों पक्ष पहले से ही विवाहित हैं तो दोनों पक्षकारों में से पति पत्नी विवाह के समय जीवित न हो। यदि दोनों में से पक्षों में से उनके पति पत्नी जीवित हैं तो उनके मध्य विवाह विच्छेद यानी डाइवोर्स हो चुका हो। यदि दोनों पक्षकारों में से किसी के बारे में सात साल तक दोनों में से किसी के बारे में जीवित होने के बारे में ना सुना हो। यदि कोई भी पक्षकार अधिनियम की शर्तों का उल्लंघन करता है या करने की कोशिश करता है तो अधिनियम के अनुसार दंडित किया जाएगा। दूसरी शर्त है मानसिक स्थिति के बारे में। हिन्दू विवाह अधिनियम की धारा पाँच में वर्णित शर्तों में से एक शर्त के अनुसार दोनों पक्षों में से कोई भी मानसिक रोग से ग्रस्त न हो। विवाह के समय दोनों पक्षकारों की मानसिक स्थिति सही होनी चाहिए, क्योंकि एक मानसिक रोगी व्यक्ति किसी बात को समझ पाने के काबिल नहीं होता है, क्योंकि मानसिक रोगी व्यक्ति सही और गलत की पहचान करने में असमर्थ होता है। दोनों पक्षकारों की मानसिक स्थिति स्वस्थ होनी चाहिए। दोनों पक्षों में से किसी को भी कोई मानसिक रोग ना हो। दोनों पक्षों में से किसी को भी पागलपन के दौरे ना पड़ते हो। दोनों पक्षकार विवाह की सहमति देने के लिए सक्षम होने चाहिए।
विवाह की तीसरी शर्त, विवाह की उम्र। हिंदू विवाह अधिनियम की धारा पाँच में वर्णित शर्तों के अनुसार दो पक्षकारों के बीच विवाह तभी होगा जब दोनों ने अधिनियम के तहत निर्धारित की गई उम्र सीमा को पूरी कर ली है। लड़के ने 21 वर्ष की उम्र और लड़की ने 18 वर्ष की उम्र पूरी कर ली है, तभी दोनों के बीच विवाह हो सकेगा। इस शर्त का मुख्य उद्देश्य बाल विवाह पर प्रतिबंध लगा इसको जड़ से समाप्त करना है। बच्चों का विवाह उनके खेलने कूदने और पढ़ने की उम्र में हो जाने के कारण उनसे मानसिक स्थिति, मानसिक विकास और बाल जीवन पर बहुत बुरा प्रभाव डालता है। जिस उम्र में बच्चों को खेलना और पढ़ना चाहिए, उस उम्र में विवाह हो जाने से वे विवाह से संबंधित बातों को क्या जाने। कम उम्र में माँ बनना जो दोनों को माँ और बच्चों के जीवन पर खतरा रहता है। चौथी शर्त है निषिद्ध संबंध यानी नातेदारी की डिग्री। हिंदू विवाह अधिनियम की धारा पाँच में वर्णित शर्तों के अनुसार दोनों पक्षकारों के बीच विवाह तभी संपन्न होगा जब वे प्रतिषिद्ध नातेदारी की डिग्री के भीतर ना आते हों, मतलब कि वे एक दूसरे के रिश्तेदार ना हो। यह रिश्तेदारी से मतलब माँ की ऊपर वाली पीढ़ी से तीन पीढ़ी तक है और पिता की ऊपर वाली पीढ़ी से पांच पीढ़ी तक से है। इस रिश्तेदार के भीतर नहीं होने चाहिए। यदि इस शर्त का कोई भी उल्लंघन कर विवाह करता है तो वह विवाह अवैध माना जाएगा। पांचवी शर्त, सापिंड रिश्तेदारी। हिंदू विवाह अधिनियम की धारा पाँच में वर्णित शर्तों के अनुसार दोनों पक्षकारों के बीच विवाह तभी होगा जब वे एक दूसरे के सापिंड रिश्तेदारी के भीतर न आते हो। इस रिश्तेदारी से मतलब माँ की पीढ़ी से तीन पीढ़ी तक और पिता की पीढ़ी से पांच पीढ़ी तक से है। इस रिश्तेदारी के भीतर नहीं आने चाहिए। यदि इस शर्त का कोई भी पक्षकार उल्लंघन कर विवाह करता है तो ऐसा विवाह अवैध माना जाएगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने जाना हिंदू विवाह से संबंधित शर्तों के बारे में। ऐसी वीडियो के अपडेट्स पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।